और इस समय हमारे साथ फोन लाइन से जुड़े हुए हैं मौसम विभाग राजिस्थान जैपुर के निदेशक रादेशाम शर्मा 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 जी मौसम में अचानक जो बदलाव है हम सबी महसूस कर रहे हैं इस समय बिपर जॉए कि राजिस्थान प्रदिश में क्या इस् दिस्थिक्स हैं जहां पर 30 भारे बारे से एक्स्ट्रीमली हेवी रेन फाल की केटेगरी में रेन रिपोर्ट हुई है कुछ इलाकों में 300 में से ज्यादा बारे सब तक पिछले 20 गंटों में हुई है और अब भी देखें तो फिलाल ये सिस्थम बार मेर से थोड़ा पाली के असपास में पहुंचा है और इसका जो असर है अभी भी अगले 24 गंटों तक विशेश रूप से इदी कहें तो पाली, राजसमंद, सीरोही और उद्यपूर ये चार जिले ऐसे हैं इन में अभी भी अत्यन्त भारी बारिस का दौर अगले 24 गंटों तक जारी इसके अलावा जो अजमेर संभाग के जिले हैं, वहीं डुंगरपूर और उद्यपूर के भी जो चिताओर डुंगरपूर और जो जैपूर संभाग के भी कुछ इलाके हैं, इन में भी आज दोपेर बाद या रात के समें पीज़ बारिस कूछ इलाकों में हो सकती है, यहा और टॉंक की तरफ में तो इस सिस्टम का असर 19 जून को पूरवी रजस्तान के जो इलाके हैं विसे शुरूप से जैपूर संभाग वहीं कोटा संभाग और भरतपूर संभाग के दिलों में बारी बार इसका दौर जारी रहेगा लेकिन जो एक्स्ट्रीमली हेवी रेंफाल भी चल रही है उसमें अगले 24 गंटों बाद कुछ कमी होगी और दीरे दीरे आप देखेंगे कि 20 जून से जादा तर जिलों में बारिस में कुछ कमी रहेगी केवल जो पूरवी भाग है रजस्तान की होईं पे बारिस का दौर जारी रहेगा और पूर मिलाकर 20 जून से इस लगा सकते हैं कि जैपुर में तूफानी होई चले है राजस्तान में तूफानी होई चलने की संभावना कम है सिर्फ हैवी रेंफॉल होगा जी देखें ये सिस्टम 15 जून को एंटर लेंट फॉल करने बाद 16 जून को मदिराप्तरी में जब ये राजस्तान में प्रवेस किया था उस ताइम ये साइकलोन से कमजोर होके डीप डिप्रेशन बना था और डीप डिप्रेशन में भी 50 से 60 बलकी 70 किलोमेटर परावर तक तक आज शाम तक ये डिप्रेशन ही रहेगा तो हवाएं जरूर जो है वो पहले से कम हो रही है दिरे दिरे हवाओं का असर बहुत ज्यादा नहीं होगा लेकिन फिर भी आप देखेंगे कि जहां पर इसका सेंटर है या उसके आसपास के जो 150 किलोमेटर के दाइरे में बहुत बहुत धनेवाद हम से जुड़ने के लिए और इतनी महतुपुन जानकारी हमारे साथ शेयर करने के लिए